Jaane Jaan movie की कहानी माया डिसूजा के इर्द गिर्द घूमती है। यह माया डिसूजा अपने अतीत से भागते भागते कलिम्पोंग एक शहर में जा पहुँचती है। वह अपनी बेटी तारा को एक बेहतर ज़िंदगी देने की कोशिश करती है। एक दिन माया डिसूजा के हाथों उनके पति इंस्पेक्टर अजीत मात्रे का खून हो जाता है और ये बात उनके पड़ोसी नरेन मैथ टीचर को पता लग जाती है। यह नरेन माया डिसूजा की मदद करने का फैसला लेता है। अब खून का पता करते करते एक पुलिस ऑफिसर करण आनंद माया के घर पहुँच जाता है। माया के घर पहुँचने के बाद करण को पता चलता है कि उसका कॉलेज फ्रेंड नरेन माया का पड़ोसी है। अब क्या होगा? क्या नरेन अपने दोस्त करण को सब सच बता देगा? क्या माया फंस जाएगी? और यहाँ नरेन ने माया की मदद करने का फैसला क्यों लिया था? इन सारे सवालों के जवाब जानने के लिए आपको ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखनी होगी। और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब और देर न करते हुए शुरू करते हैं इस मूवी का हिंदी एक्सप्लेनेशन। तो कहानी की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है माया डिसूजा और उसकी बेटी तारा को। यह माया डिसूजा जो है अपने पति अजीत से दूर आकर कलिम्पोंग शहर में अपनी बेटी तारा के साथ रह रही है और अपनी बेटी का अच्छे से देखभाल करती है और उसे एक बेहतरीन स्कूल में पढ़ाती है और यह माया एक रेस्टोरेंट भी चलाती है जिससे इनका घर चलता है। जिसके बाद माया अपनी बेटी तारा को तैयार करके स्कूल छोड़ने जाती है और वहीं उनका पड़ोसी नरेन माया को जाते देख रहा होता है। या जो नरेन है वो एक जीनियस मैथ टीचर होता है। मैथ तो इनकी उंगलियों पर ऐसे रखी रहती है जैसे दूध में मलाई, लेकिन नरेन माया को काफ़ी ज़्यादा पसंद करता है और इनकी नज़र हर वक्त माया पर ही रहती है। अब नरेन तैयार होकर स्कूल के लिए निकलता है और हम रास्ते में देखते हैं गाँव के लोगों को। वो नरेन टीचर को मान सम्मान देते हैं और उनकी काफ़ी रेस्पेक्ट भी करते हैं। अब नरेन पहले तो माया के रेस्टोरेंट जाता है और वहाँ से फ्राई राइस लेता है। यह नरेन जो है माया के रेस्टोरेंट डेली जाता है और फ्राई राइस लेता है, क्योंकि नरेन फ्राई राइस के बहाने माया को देखने जाता है। असल में वो उसे बहुत पसंद करता है। अब नरेन जैसे ही माया से फ्राई राइस ले रहा होता है कि तभी वहाँ पर एक आदमी आता हुआ माया को दिखाई देता है और उसे देखकर माया के पैरों तले से ज़मीन खिसक जाती है। लेकिन नरेन वहाँ से राइस लेकर चला जाता है और पीछे से मुड़कर उस आदमी को देखता है और अब हमें मालूम चलता है वो आदमी और कोई नहीं है बल्कि माया का हस्बैंड है, जिसका नाम अजीत होता है और ये एक पुलिस ऑफिसर होता है। अब माया अजीत से कहती है उसने उसको कैसे ढूंढा। अजीत का कहना यह था कि ढूँढने से तो भगवान भी मिल जाते हैं और तुम तो मेरी पत्नी हो जो कि चौदह साल बाद ढूँढने से मिली हो। और अजीत का ये भी कहना था कि तुमने अपना नाम और प्रोफेशन भी बदल लिया है जिससे तुम्हें कोई ढूंढ ना पाए, लेकिन मेरा नाम अजीत है और ऊपर से मैं एक पुलिस वाला भी हूँ, लोगों को ढूंढना हमारा काम होता है। अब माया अजीत को यहाँ से जाने के लिए कहती है, मगर अजीत जो है माया से बात करने बिना नहीं जाना चाहता, इसलिए माया उसे एक एड्रेस देकर रेस्टोरेंट से बाहर मिलने को कहती है। जिसके बाद माया अजीत से मिलने जाती है और अजीत से हमें मालूम चलता है माया जो है एक पोल डांसर हुआ करती थी और माया का असली नाम सोनिया होता है और अजीत को माया से पहली नज़र में प्यार हो गया था।
जिसके चलते अजीत और माया ने शादी कर ली थी और शादी के कुछ महीने बाद अजीत माया से गंदे काम कराने लगा पैसों के लिए, जिसकी वजह से माया पूरी तरह से फ्रस्ट्रेट होकर अजीत के पंद्रह लाख रुपए को चुरा कर वहाँ से भागकर कलिम्पोंग आ गई और ऊपर से वो प्रेग्नेंट भी थी। और यहाँ अजीत उन्हीं पंद्रह लाख रुपए को लेने आया था और माया के साथ फिर से रिश्ता बरकरार रखना चाहता था और उसे ये भी मालूम चल जाता है अब उनकी बेटी तारा जवान हो चुकी है और बहुत खूबसूरत है। यह माया के पैरों तले से जमीन खिसक जाती है। वो कहती है उसे कैसे पता मेरी बेटी तारा के बारे में। या अजीत का ये कहना था कि उसने तारा को स्कूल में देखा था और वो अपनी बेटी से मिलना चाहता है। अब माया जल्दी से तारा के स्कूल जाती है और तारा को वहाँ से घर ले आती है, क्योंकि माया यहाँ पर अजीत से काफी डर गई थी। अजीत जो है बहुत ही ज्यादा गंदा आदमी होता है, वो पैसों के लिए लड़कियों को बेच देता है। जिसके बाद हमें एक पुलिस ऑफिसर को दिखाया जाता है। इस पुलिस ऑफिसर का नाम होता है करण आनंद। यहाँ करण जो है एक जीनियस टैलेंटेड पुलिस वाला होता है, जो कि क्रिमिनल्स को आसानी से पकड़ने में माहिर होता है और केस को सॉल्व करने में कुछ ही टाइम लेता है। जिसके बाद करण को कमिश्नर ऑफिस में बुलाया जाता है एक केस के लिए, जो कि केस होता है अजीत को पकड़ने के लिए, क्योंकि अजीत दो नंबर का काम करता है, जैसे ब्लैक मनी का हवाला करना और पोल बार में जाकर वहां से हफ्ता वसूलना। जिसके बाद अब करण एक पोल डांसर बार में जाता है और वहां की एक मैनेजर से अजीत के बारे में पूछताछ करता है। यहाँ जो मैनेजर होती है अजीत के फोटो पर गुस्सा करती है और उस पर थूकती है। अब करण उस मैनेजर से अजीत के बारे में पूछता है। वो कहता है वो अब कहाँ मिलेगा। करण का यहाँ ये भी कहना था अगर तुम उसका पता बता दोगी तो तुम्हें उसको कुछ भी नहीं देना पड़ेगा, जैसे हफ्ता वसूली और भी कुछ। यहाँ उस मैनेजर का करण से कहना था कि वो यहाँ पर एक हफ्ते पहले आया था पूरा टल्ली होकर और कुछ कहने की कोशिश कर रहा था। वो कह रहा था उसकी कलिम्पोंग में एक लॉटरी लग गई है, इसका मतलब वो लॉटरी है माया। अब शाम को हमें नरेन स्कूल से आते दिखाई देते हैं। असल में नरेन टीचर जो हैं वो टीचर के साथ साथ एक फाइटर भी हैं, क्योंकि वो स्कूल से आकर शाम को जूडो क्लास की प्रैक्टिस लेते हैं और जूडो फाइट में वो बहुत ही ज्यादा माहिर हैं। अब दूसरी तरफ माया को खाना बनाते दिखाया जाता है कि तभी दरवाजे से किसी की आवाज आती है। यह माया पूछती है कौन है। यह दरवाजे पर और कोई नहीं था बल्कि अजीत था और वो माया से दरवाजा खोलने के लिए कहता है, मगर माया डरी हुई थी और उसे यहाँ से जाने के लिए कहती है और ये भी कहती है अगर वो यहाँ से नहीं गया तो वो पुलिस को बुला लेगी। लेकिन यहाँ अजीत का ये कहना था कि वो उसका पति है और उसका पूरा हक है अपनी पत्नी से मिलने का और बात करने का, पुलिस इसमें कुछ नहीं कर सकती। और इसी मजबूरी का फायदा उठाकर माया से दरवाजा खुलवा लेता है और अब अंदर आकर माया से कहता है वो अब बदल गया है और वो फिर से माया के साथ नई जिंदगी शुरू करना चाहता है। लेकिन माया जो है अजीत को अच्छे से जानती है, वो एक नंबर का कमीना इंसान है और यहाँ आना उसका ये मोटिव था कि वो उसकी बेटी तारा को यहाँ से ले जाएगा और उससे गंदे काम करवाएगा और पैसे छापेगा, जैसे माया से उसने गंदे काम कराए थे। इसलिए माया उसे अपने कमाए हुए पैसे देकर यहाँ से जाने की कहती है। मगर अजीत एक नंबर का कमीना इंसान होता है, वो यहाँ से जाने वाला नहीं था।
अब वो माया को टॉर्चर करने लगता है कि तभी तारा पीछे से आकर एक कॉइल हीटर की मदद से उसके सर पर वार करती है, जिससे अजीत को चोट लग जाती है। अब अजीत गुस्से में आकर तारा को मारने भागता है, लेकिन माया पीछे से एक हीटर के तार की मदद से अजीत की गर्दन में फंसाकर पूरी ताकत के साथ उसे मार गिराती है। यह माया को कुछ भी होश नहीं रहता कि वो क्या कर रही है। अपनी बेटी को बचाने के चक्कर में उसने अपने पति को ही मार डाला। अब माया और उसकी बेटी पूरी तरह से घबरा जाती हैं। अब उन्हें कुछ समझ नहीं आता कि वो इस लाश का क्या करें, या तो वो पुलिस को लाश के बारे में बता दें या तो कहीं छुपा दें, लेकिन उनको कुछ समझ नहीं आ रहा था कि तभी दरवाजे से एक आवाज आती है। वो कहता है, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? और वो कोई नहीं होता बल्कि माया का पड़ोसी नरेन टीचर होता है, क्योंकि मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था जो टीचर जो है अपने कमरे की दीवार से माया की सारी बातें सुन लेता है और हर वक्त नजर रखता है। और सबसे बड़ी बात यह थी कि नरेन माया से प्यार करता था और वो उसके लिए कुछ भी कर सकता था। अब नरेन ऐसा ही करता है। वो माया से कहता है, लाश को छुपाने में तुम्हें मेरी मदद चाहिए होगी और पुलिस को सब कुछ कन्फेस कर देने से कुछ भी नहीं हो जाएगा और मैं तुम्हारी मदद भी कर सकता हूँ। तब यहाँ पर माया दरवाजा खोलती है। जैसे ही नरेन टीचर अंदर आते हैं तो माया उनसे पूछती है, आपको कैसे पता अंदर एक खून हो गया है? जिस पर नरेन टीचर माया से कहते हैं कि मैं एक जीनियस मैथ का टीचर हूँ और उसने पहले ही सब कुछ पता कर लिया था। ये आदमी तब रेस्टोरेंट में आया था तो बहुत ही इंटेंस लुक में आया था और आप भी बहुत ही ज्यादा परेशान दिख रही थी। और ये आदमी सिगरेट पी रहा था और दरवाजे के बाहर भी एक सिगरेट का छोटा सा टुकड़ा भी पड़ा हुआ है। अब मैं तुम्हारी हेल्प जरूर करूंगा, इस डेड बॉडी को ठिकाने भी लगाऊंगा और यहाँ पर पुलिस भी आएगी और इस केस में मैं भी फंस चुका हूँ, लेकिन अगर मेरे कहने के मुताबिक सब कुछ किया तो किसी को भी कुछ नहीं होने वाला। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ के सारे सबूत मिटाने होंगे और हमें वही एविडेंस सामने रखने हैं जो कि हमें पुलिस को दिखाने हैं। और यहाँ पर नरेन टीचर एक मैथ के टीचर होते हैं, तो इसीलिए वो सब कुछ कैलकुलेट कर लेते हैं और परिणाम तक सब कुछ सोच लेते हैं कि आगे क्या हो सकता है। जिसके बाद हमें करण को दिखाया जाता है। वो अब कलिम्पोंग पहुंच चुका था अजीत को पकड़ने के लिए। अब करण अपने एक कांस्टेबल से कहता है, अजीत को यहाँ के सारे होटल्स में ढूंढा जाए क्योंकि वो वहीं मिल सकता है। अब दूसरी तरफ नरेन टीचर स्कूल से घर आते हैं तो यहाँ पर हम माया को देख पाते हैं। नरेन ने माया को कुछ काम दिया था और कुछ चीजें करने को कही थी। यह माया का कहना था कि उसने सारी चीजें कर ली हैं, जिस पर नरेन माया से कहता है उसे फिर कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अगर उसने काम कर लिया है तो। अब अगले दिन करण माया के रेस्टोरेंट में जाता है और उसे एक फोटो दिखाकर अजीत के बारे में पूछता है, क्या आप इस आदमी को जानती हैं? माया यहाँ मना कर देती है, वो उसे नहीं जानती। अब थोड़ी देर बाद वहाँ पर नरेन टीचर आ जाते हैं। करण नरेन को देखकर शौक हो जाता है। दरअसल करण और नरेन जो है वो कॉलेज के बहुत ही अच्छे दोस्त होते हैं। अब दोनों बात कर ही रहे थे कि तभी करण को एक फोन आता है और उसे पता चल जाता है कि अजीत कौन से होटल में रुका हुआ था। अब करण जाते जाते नरेन से कहकर जाता है वो अब जल्द ही मिलेगा। इसके बाद माया पूरी तरह से डर जाती है और भागकर सीधा नरेन टीचर के पास जाती है और कहती है उसे अब बहुत डर लग रहा है। लेकिन नरेन टीचर उससे कहते हैं, मैंने जो भी तुमको काम दिया था तुमने वो किया? जिस पर माया का कहना था कि उसने सब कुछ कर लिया है। अब नरेन उससे कहता है तो फिर तुम्हें बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है। और ये भी कहते हैं, बाहर हमारा बात करना सही नहीं है, अब तुम यहाँ से जाओ। इसके बाद आगे हम करण को देखते हैं, वो उस होटल में पहुंच जाता है जिसमें अजीत रुका हुआ था और उस होटल का कमरा बिखरा हुआ था। जिसके बाद करण उस होटल के मैनेजर से कहता है कि अजीत ने तुमसे कुछ पूछा था? वो मैनेजर कहता है हाँ, बस उसने एक स्कूल के बारे में पूछा था। अब करण सीधा उसी स्कूल पहुंच जाता है। अब करण की नजर स्कूल में माया पर पड़ती है। यहाँ करण कहता है ये औरत तो वही है जो रेस्टोरेंट में काम करती है और उससे मैं भी मिला था। अब करण और उसका साथी उसका पीछा करते करते उसके घर के नीचे आकर खड़े हो जाते हैं और माया का पड़ोसी नरेन टीचर होता है और नरेन यहाँ पर करण और उसके साथी को माया के घर के नीचे देख लिया था, जिसकी वजह से नरेन पास ही के एक बूथ से माया को कॉल करने की कोशिश करता है और कहता है अब जल्द ही पुलिस तुम्हारे घर पर आएगी। और ये भी कहता है क्या अजीत और तुम्हारी मैरिज रजिस्टर्ड हुई थी, जिस पर माया हाँ कहती है। इसलिए अब नरेन माया को आगे की सारी प्लानिंग बता देता है कि तुम्हें आगे क्या करना है और साथ में नरेन माया को ये भी बता देता है कि करण एक जीनियस पुलिस ऑफिसर है और शातिर भी है और एक दिन जरूर तुम तक पहुंचेगा। अब अगले दिन करण को एक जंगल में अजीत की लाश का पता चलता है और वो उस जगह जाने लगते हैं जहां अजीत की डेड बॉडी है और उसकी डेड बॉडी को पूरी तरह से जला दिया गया था और उन्हें पता चल जाता है ये डेड बॉडी और किसी की नहीं है बल्कि अजीत की ही होती है, क्योंकि वहां पर अजीत का आइडेंटिटी कार्ड पड़ा हुआ था और वो थोड़ा बहुत जल गया था और वहीं पर अजीत के अधजले कपड़े भी थे जिनमें अजीत का खून लगा हुआ था। अब करण उस खून का डीएनए चेक करने के लिए उसी होटल में जाता है जहां अजीत रुका हुआ था। अब करण को उस कमरे में एक कंघा मिलता है जिसमें अजीत के कुछ बाल लगे हुए थे, जिससे वो पता कर पाएगा इस बाल और उस खून के जरिए ये किसकी बॉडी है। अब करण उस बाल और खून को डीएनए टेस्ट के लिए भिजवा देता है, जिससे कंफर्म हो जाता है वो अजीत की बॉडी है। और वो डॉक्टर ये भी बताता है इसकी मौत 10 तारीख को लगभग साढ़े सात के आसपास हुई थी। ये सारी बातें जानने के बाद करण अगली सुबह पहुंच जाता है माया के घर पर। यहाँ करण फिर से अजीत की फोटो दिखाते माया से पूछता है, जिस पर माया कहती है ये मेरा पति था और मैं इसकी सूरत भी देखना नहीं चाहती और हम इससे कोई भी वास्ता नहीं रखना चाहते। अब करण यहाँ पर माया से कहता है पहले तुम्हें पता था इस आदमी के बारे में, तो तुमने उस दिन रेस्टोरेंट में क्यों नहीं बताया था? तो यहाँ माया का कहना था कि वो उस आदमी से कोई भी संबंध नहीं रखना चाहती और वो यहाँ पर बस माया से पैसे मांगने आया करता था और वो पहले भी हमेशा से पैसे ही मांगने आया करता था। जिसके बाद करण माया को पूछताछ करने के लिए पुलिस स्टेशन ले जाता है, क्योंकि माया ही इस केस की ओनली एंड ओनली सस्पेक्ट है। करण माया से कहता है आज से चौदह साल पहले तुम अजीत के पैराडाइज होटल में गंदा काम करती थी और उसके सारे सबूत हमारे पास हैं। या माया का करण से ये कहना था कि वो अजीत से बहुत प्यार करती थी और उसने उससे शादी भी करी थी और तारा भी उसी की बेटी है, मगर अजीत ने मुझे गंदा काम करने के लिए पैसे के लिए भेज दिया था, जिसकी वजह से मैं वहाँ से भाग आई। जिसके बाद करण माया से कहता है, तुम दस तारीख को कहाँ थी? जिस पर माया उसे बताती है, वो अपनी बेटी को लेकर सबसे पहले फ़िल्म देखने गई थी और उस फ़िल्म का नाम था पेट टू और इस फ़िल्म का शो था छह बजे। अब फ़िल्म देखने के बाद वो बाहर खाना खाने गए थे और इसके बाद वो एक डांस बार में गए थे और वहाँ पर उन्होंने फुल मस्ती की थी। ये सारी बातें जानने के बाद करण वहाँ से चला जाता है। लेकिन करण को उसकी बातों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा था, क्योंकि वो हर बात को साफ़ साफ़ बोल रही थी, जैसे कि ये स्क्रिप्ट किसी ने लिखी हो। अब थोड़ी देर बाद वहाँ पर नरेन टीचर आ जाता है। अब करण अपने साथी को नरेन के बारे में बताता है और कहता है वो एक जीनियस टीचर है और नरेन का मैथ में मुकाबला कोई नहीं कर सकता था। अब बातों बातों में करण को मालूम चलता है नरेन जो है माया का पड़ोसी है। तो करण नरेन से माया के केस के बारे में थोड़ा बहुत डिस्कस भी करता है। अब करण के जाने के बाद माया नरेन टीचर से मिलती है और कहती है, आपने जैसा मुझे बताया था, वैसा मैंने पुलिस को बता दिया है, लेकिन अब उन्हें मुझ पर शक नहीं है। या नरेन टीचर का माया से कहना था कि अभी पुलिस बार बार तुम्हारे पास आएगी, लेकिन तुम्हें चिंता करने की कोई बात नहीं है, मैं सब कुछ को हैंडल कर लूँगा। ये कहने के बाद माया नरेन टीचर को गले लगा लेती है। या नरेन टीचर को माया को ऐसे गले लगाना बहुत अच्छा लगा था। अब दूसरी तरफ़ करण माया के घर से सबूत के तौर पर उस मूवी की टिकट्स को मंगा लेता है। उन टिकट्स को देखकर मालूम लगता है कि वो दोनों उस दिन मूवी देखने गए थे, लेकिन करण को यह बात खटक रही थी कि मूवी की टिकट्स को कौन संभाल कर रखता है। और भी कुछ बातें थी जो कि करण के दिमाग में चल रही होती हैं, क्योंकि इस केस की केवल एक ही सस्पेक्ट है, वो है सिर्फ़ माया, और उसका ये भी कहना था कि हम गलत भी हो सकते हैं। फिर भी मुझे ऐसा लगता है इस केस की माया ही सस्पेक्ट है और इस खून के पीछे माया का ही हाथ है। अब अगले ही दिन रात को करण नरेन टीचर के यहाँ कॉफ़ी पीने जाता है। अब करण उसके रूम को देखने लगता है और वहीं रखी कुछ मैथ की प्रॉब्लम थी। यह नरेन करण से कहता है, ये कुछ मैथ्स की प्रॉब्लम्स हैं और उसे इन सारी प्रॉब्लम्स को हल भी करना है। और इनमें से नरेन ने एक प्रॉब्लम हल भी कर ली थी, लेकिन जब वो पब्लिश करने के लिए गया था उसके 40 घंटे पहले उसे मालूम चला कि 40 घंटे पहले किसी और ने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया है और इस तरह से उसकी 10 साल की मेहनत पर पानी फिर गया था। इसी तरह से एक मैथ प्रॉब्लम और है, उसे हल करने में उसे 15 साल लग जाएँगे, लेकिन ये तब होगा वो उसे पूरा वक्त दे पाएगा। अब दूसरी तरफ़ उस डॉक्टर को सबूत मिलते हैं। उसका कहना था कि अजीत की मौत होने से पहले उसके सर पर हीटर कॉइल से बार किया गया था, फिर एक हीटर के तार के ज़रिए उसका गला घोंटा गया था। इसीलिए करण माया के रेस्टोरेंट जाता है और उसे उसी डांस बार चलने के लिए कहता है, जब माया और उसकी बेटी गई थी। अब करण माया को घर से पिकअप करने आता है, तभी रास्ते में नरेन उसे मिलता है। फिर नरेन को मालूम चलता है कि वो दोनों उसी बार में मस्ती करने जा रहे हैं, तो यहाँ पर नरेन को काफी बुरा फील होता है उन दोनों को ऐसे देखकर। अब करण और माया पहुँच जाते हैं उसी बार में और वो दोनों खूब मौज मस्ती करते हैं। अब माया घर आ जाती है तो उसे अपनी बेटी तारा से मालूम चलता है कि पुलिस उसके घर पर आई थी और उस कॉइल हीटर और उसके तार को ले गई है। दरअसल वो पुलिस वाले ये पता करना चाहते हैं अजीत का जिस कॉइल हीटर से खून हुआ है, क्या वो कॉइल हीटर माया का है।
ये सारी बातें सुनने के बाद माया तुरंत ही नरेन टीचर को कॉल करती है और सारी बातें बता देती है। मगर नरेन टीचर का माया से कहना था कि उसे करण के साथ उस डांस बार में नहीं जाना चाहिए था, ये सब उसकी चाल थी। वो तुम्हें यहाँ से ले जाए और अपने कुछ पुलिस वाले तुम्हारे घर भेजकर उस कॉयल हीटर को ले जाए जांच के लिए। अब नरेन टीचर माया से कहता है तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब करण को कॉयल हीटर को जांच करने पर मालूम चलता है कि उस कॉयल हीटर से अजीत की जान नहीं ली गई है और यहाँ पर इन सारे सबूतों से पता चलता है कि माया बेकसूर है और उसकी तरफ से ये सारे केस के चार्जेस हटा दिए जाते हैं। यहाँ पर करण अगली सुबह माया के पास जाता है और उससे माफी मांगता है और कहता है मैं इस केस को क्लोज करके यहाँ से वापस मुंबई जा रहा हूँ और जाने से पहले वो माया के हाथ की एक कॉफी पीना चाहता है। अब करण के पास वहाँ काम करने वाली प्रेमा नाम की एक लड़की आती है और वो उसे बताती है आपकी तरह माया को चाहने वाला एक टीचर भी है जो कि रोजाना माया से मिलने आता है। दरअसल नरेन टीचर ने करण को बताया था कि वो उस रेस्टोरेंट में कभी कभार जाता है और माया से भी उसकी बहुत ही कम बातें होती हैं। अब प्रेमा की ये सारी बातें सुनने के बाद करण को शक हो गया था कि इस खून के पीछे जरूर नरेन का ही हाथ है। अब वो सीधा पहुंच जाता है नरेन के स्कूल में और वहीं से पता करता है कि नरेन 10 तारीख को कहाँ था। अब उस रजिस्टर में पता चलता है कि नरेन ने 10 तारीख को स्कूल से छुट्टी ली थी और ऐसा पहली बार हुआ था कि नरेन टीचर ने जिंदगी में पहली बार स्कूल से छुट्टी ली होती है। अब करण ये जानने के बाद तुरंत ही नरेन के पास पहुंच जाता है और वो उससे कहता है उसे ऐसा लग रहा था कि माया झूठ बोल रही है और उसी ने खून किया है, मगर मैं ये नहीं देख पा रहा था कि शायद माया के पीछे कोई और आदमी हो सकता है और उस आदमी ने ये सब कुछ किया हो। अब करण नरेन से पूछता है कि आखिर वो 10 तारीख को कहाँ था। या नरेन का कहना था कि वो 10 तारीख को अपने ही घर पर था और उसकी तबीयत खराब थी, मगर कहीं ना कहीं करण को नरेन पर शक हो गया था, लेकिन उसके पास सबूत न होने के कारण वो उसे अरेस्ट नहीं कर पाता और वहां से चला जाता है। अब नरेन अपने घर पर पहुंचता है तो उसे माया मिलती है। वो कहती है अब पुलिस वालों को मुझ पर शक नहीं रहा, मगर वो मुझसे कह रहे थे कि नरेन मुझसे प्यार करता है और हमारे बीच कुछ है, लेकिन तभी मैंने सबको बता दिया कि ऐसा हमारे बीच में कुछ नहीं है और ये सब फालतू की बातें हैं। अब नरेन ये सारी बातें सुनने के बाद कहता है कि कल तुमसे पुलिस बहुत सारे सवाल पूछेगी, मैंने जो तुम्हें बताया है बस तुम्हें वो ही बताना है। ये सारी बातें पुलिस को कल बताने के बाद वो फिर तुम्हें कभी परेशान नहीं करेगी। अब नरेन ये कहकर अपने रूम में चले जाता है और दरवाजे के पास बैठकर घुट घुट कर रोने लगता है। अब अगले दिन वो बहुत सारे लेटर्स लिखते हैं और उन लेटर्स को माया के दरवाजे के नीचे से घुसा कर घर के अंदर खिसका देते हैं, जिसके बाद नरेन टीचर पहुंच जाते हैं पुलिस स्टेशन और करण के सामने बैठ जाते हैं और करण से कहते हैं वो सब कुछ कन्फेस करना चाहता है और अजीत को मैंने ही मारा है, वो भी माया के कहने पर, क्योंकि मैं माया का एक बॉडीगार्ड हूँ। जो वो मुझसे कहती है वो ही मैं करता हूँ, क्योंकि ये मेरा धर्म है और मैं उनका बॉडीगार्ड हूँ। ये बात किसी को भी नहीं पता है, चुपके से उनकी देखभाल करता हूँ, यहाँ तक कि माया की बेटी को भी नहीं पता है कि मैं उसका बॉडीगार्ड हूँ। जिसके बाद नरेन करण को बताता है कि उसने अजीत को कैसे मारा था।
वो बताता है, दस तारीख की रात साढ़े सात बजे के आसपास मैंने अजीत को मारा था और वो ये भी बताता है कि वो हर रोज माया को लेटर्स लिखा करता था। अब पुलिस वाले नरेन के घर से उसका कॉयल हीटर ले आते हैं और उन्हें मालूम चल जाता है कि इसी कॉयल हीटर से अजीत को मारा गया था और वहीं दूसरी तरफ़ माया से भी पूछताछ की जाती है और माया का कहना था कि वो मेरा कोई बॉडीगार्ड वगैरह नहीं है और हम दोनों के बीच ना के बराबर बातें होती हैं और मैं यहाँ पर एक कस्टमर की तरह से ही बात करती हूँ नरेन टीचर से, मगर माया को ये सारी बातें नहीं पता थी जो बातें नरेन ने करण को बताई हैं। अब यहाँ पर नरेन टीचर ने माया का सारा इल्ज़ाम अपने सर पर ले लिया था। यहाँ करण ने माया को नरेन की सारी बातें बता दी थी। वो माया से कहता है, इस खून के पीछे सिर्फ़ और सिर्फ़ नरेन का ही हाथ है, तुम पूरी तरह से निर्दोष हो। ये सारी बातें सुनने के बाद अब माया नरेन से मिलने जाती है और नरेन से कहती है, आखिर तुमने मेरी जान क्यों बचाई? जिस पर नरेन उससे कहता है, जिसने मेरी जान बचाई हो इतना तो मैं उसके लिए कर सकता हूँ। मगर माया यहाँ पर कुछ नहीं समझ पाती। फिर नरेन उसे बताने की कोशिश करता है कि जब आप पहली बार मेरे घर पर आई थी एक प्लम्बर का नंबर मांगने के लिए, तब मैं फांसी लगाने वाला था, वो भी अपने पहले प्यार मैथमेटिक्स के लिए। यहाँ एक मैथ की प्रॉब्लम थी जिसके पीछे मैं दस साल से लगा हुआ था, लेकिन जब उसने उस प्रॉब्लम को हल कर लिया था तब न्यूज़ के द्वारा उसे पता चलता है कि कुछ चालीस घंटे पहले इस प्रॉब्लम को किसी ने हल कर लिया था और मेरी ज़िंदगी वहीं पर खत्म हो गई थी। लेकिन तभी तुमने मेरा दरवाज़ा खटखटाया और मैं फांसी लगाने ही वाला था कि फिर मैं रुक गया और आपने मेरी जान बचाई थी, इसलिए मैं आपकी जान बचा रहा हूँ। अब ये सारी बातें जानने के बाद अचानक से नरेन माया पर चिल्लाने लगता है। अब करण वहाँ आकर माया को ले जाता है। या करण को ऐसा लगता था कि अब नरेन पागल हो चुका है। आखिर में अब यहाँ से खुलेंगे कहानी के असली पत्ते और यहाँ से कहानी बस नरेन को ही पता रहती है। अब यहाँ पर हमें मालूम चलता है कि वो सब कुछ आखिर दस तारीख को नहीं हुआ था, बल्कि माया और तारा ने अजीत की जान नौ तारीख को ली थी। मगर नरेन टीचर ने यहाँ एक नई कहानी बनाने के लिए नरेन टीचर ने दस तारीख को चुना और दस तारीख को एक भिखारी को फुटपाथ से उठाया और उसे नए कपड़े पहनाकर और अच्छे से तैयार करके उसे उसी होटल में लेकर गया जिसमें अजीत रुका हुआ था और उसे वहाँ पर अच्छा अच्छा खाना खिलाया और खाना खिलाने के बाद नरेन टीचर उसे एक जंगल में सुनसान सी जगह पर ले गया और पीछे से उसके सर पर कॉयल हीटर से बार करके फिर हीटर के तार से उसका गला घोंटा कर उसे मार दिया और फिर सबूत मिटाने के लिए पहले तो एक पत्थर से उसकी आँखें और मुँह को दुचेल दिया, फिर गैस से उसकी उंगलियों को जला दिया जिससे उसकी फिंगर से पता नहीं चल पाए ये कौन है। जिसके बाद नरेन उसकी बॉडी को जला देता है और सबूत के तौर पर वहाँ अजीत के कपड़े और उसका आइडेंटिटी कार्ड वहीं छोड़ देता है। लेकिन खून से सने कपड़े उसी भिखारी के थे और होटल में जो कंघी में बाल मिले थे वो भी इसी भिखारी के थे। इससे ये साबित नहीं होता कि ये अजीत की ही डेड बॉडी थी और ये सारी चीजें जब नरेन टीचर कर रहा था, तब नौ तारीख की रात को ही नरेन ने माया और तारा को सब कुछ समझा दिया था कि उन्हें दस तारीख को कहाँ कहाँ जाना है और कहाँ कहाँ घूमना है, ताकि वो दस तारीख को ये सारी चीजें करके सारा ब्लेम अपने सर पर ले सके। और नरेन ने अजीत की बॉडी को कहाँ पर ठिकाने लगाया है ये तो बस नरेन ही जानता है। और कहानी के आखिर में हमें मालूम चलता है नरेन ने जेल में रहकर वो पंद्रह साल वाली मैथ प्रॉब्लम हल कर ली है। और इसी के साथ ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की मिस्टीरियस और दिमाग को घुमाने वाली फिल्म? मेक श्योर आप लोगों को ये कहानी काफी पसंद आई होगी और इसी तरह का फ्रेश और न्यूली कंटेंट आप लोग देखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक और नई फिल्म के साथ। Thank you so much.